जिन बच्चों को आलू से बने हुए नाश्ते और टिफ़िन बहुत ही पसंद आते हैं तो ये टिफ़िन है उनके लिए, जो बनाना भी आसान है और सबका फेवरेट भी। तो इसके लिए हमें ले लेना है यहाँ पर सबसे पहले आटा। तो हम लगाएंगे आटा। तो नॉर्मल गेहूं का आटा लेना है हमको, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने 500 ग्राम लिया है और इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। तेल वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। इसका हमें सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार करना है। किसी भी स्टफिंग वाले पराठे को बनाने के लिए हमेशा हमें सॉफ्ट आटा लगाना चाहिए, जिससे कि स्टफिंग बाहर ना निकले और पराठा बहुत ही ईजिली बन जाते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट आटा हमने लगा दिया है। थोड़ा सा ऑयल लगा दें और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ दें। रेस्ट करने से आटा क्या होता है, बहुत ही अच्छा फूल जाता है और फिर इससे बनने वाली रोटी पराठे बहुत ही बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो आप इस तरह से तेल लगाकर अब इसको रख दें साइड में और हम बना लेते हैं स्टफिंग। तो स्टफिंग बनाने के लिए मैंने लिया है आलू। तो आप यहाँ पर उबले हुए आलू ले लें। मैं यहाँ पर 2 से 3 आलू ले रही हूँ, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने पतले वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट कर देना है। तो आप हाथों से भी ग्रेट कर सकते हैं, हाथों से फोड़ सकते हैं, मैसर से फोड़ सकते हैं और आप इस तरह से ग्रेटर से भी कर सकते हैं। इससे क्या होता है, इसमें कोई भी गुठलियाँ या लम्स नहीं रहते और पराठा बिल्कुल भी नहीं फटता है। तो सभी आलू को जितने का आपको बनाना हो आप इस तरह से इसे ग्रेट कर लें। अब इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच डाल देंगे हल्दी हल्दी पाउडर, साथ में डाल देंगे एक चम्मच काश्मीरी रेड चिली पाउडर, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो इस मसाले को बनाने भी के लिए कोई भी चॉपिंग, कोई भी मेहनत नहीं करनी है, बस थोड़े से मसाले डालने हैं बस। और अगर आपको ये सारा तामझाम भी नहीं करना है तो आप इसमें बस एक चम्मच मैगी मसाला का डाल दें और थोड़ा सा नमक। तो ये जो मसाला है बहुत ही बढ़िया सा हमारा रेडी हो जाएगा। तो जिन मम्मियों को सुबह सुबह बहुत ज़्यादा काम करना नहीं रहता है और झटपट से हम पराठा बनाना है या बच्चों को हेल्दी लंच बॉक्स देना है तो आप आटा पहले से लगा लें और इस तरह से स्टफिंग भी। तो बस अब आटा हमारा बहुत बढ़िया से रेस्ट हो गया है, आप देख सकते हैं काफ़ी फूल गया है और फूलने के बाद ये थोड़ा और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। तो अब इससे हम एक नींबू के साइज़ की बॉल कट कर लेंगे और अच्छे से उसकी हम एक कटोरी जैसे बनाएंगे। तो आटे को पहले एक बार नीट कर लें और उसके बाद ही हम उसमें से एक कोई भी बॉल्स कट कर लेंगे। तो जितना मोटा बड़ा पराठा आपको चाहिए है उस हिसाब से आप लोई कट कर लें, जिससे कि बढ़िया से स्टफिंग इसके अंदर भर सके। तो ये देखिए बढ़िया सा हमने यहाँ पर एक लोई ले ली है, थोड़ा सा आटे में डिप करके इसको इस तरह से कटोरी जैसा बना लेना है। तो मैं यहाँ पर सिंपल आलू के पराठे बनाने वाली हूँ। अगर आपको इसके अंदर पनीर, चीज़ ये सब डालने हो तब आप इसके अंदर भी ऐड कर सकते हैं। वैसे ये बहुत ही सिंपल यमी बनने वाली स्टफिंग है जो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है, क्योंकि इसमें कोई तामझाम नहीं है, तो मम्मियों को भी बनाने के लिए बहुत ही इजी पड़ जाता है। और ये देखिए बढ़िया सा हमने इसको फिल फिलिंग को बंद कर दिया है। आटा इतना सॉफ्ट है ना कि अपने आप ही अच्छे से सील हो जाता है।
अब ये देखिए बढ़िया सा थोड़ा सा एक बार आटे में और डिप करेंगे और नॉर्मली जैसे हम पराठे बनाते हैं वैसे ही हम इसको बना लेंगे। हाथों से बढ़ाने से क्या होता है कि ये बस एक दो बेलन में बड़ा हो जाता है और फटने के कोई चांस नहीं होते हैं। तो बढ़िया सा आप कोई भी सरफेस में इसको बेल ले, बढ़िया सा थोड़ा थोड़ा आटा लगा ले जिससे कि ये चिपके ना, और सिंपल सा हम इसको बेल देंगे। किसको किसको आलू के पराठे हमेशा बहुत पसंद आते हैं, या फिर आप इसमें कोई वेजिस वगैरह ऐड करते हैं, या फिर आप लोग किस तरीके से बनाते हैं, कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जैसा मैं बता रही हूँ बस वैसा ही बनता हो। अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से सारी डिशेस बनती हैं जो कि बहुत ही टेस्टी और यमी बनती हैं। तो ये देखिए बढ़िया सा हमने पराठा जो है वो बेल दिया है। इसी तरह से जितने पराठे आपको बनाने हो आप उस तरह से उनको बेल दीजिए और बना लीजिए। अब एक तवा ले लेंगे, कोई भी नॉर्मल लोहे का या जो भी आपके घर पर हो, तवे को गर्म हो जाने देंगे और इसको हम रख देंगे। जब ये एक तरफ से सिक जाएगा तब हम इसको टर्न कर लेंगे। टर्न करने के बाद आप इसको तेल से, घी से, ऑयल से या फिर बटर से जैसे सेकना चाहें वैसा सेक सकते हैं। इसमें कोई भी आपको ये नहीं रहता कि आप तेल ही इस्तेमाल करें या घी ही इस्तेमाल करें। सबसे ज़्यादा टेस्ट घी से आता है और इसके बाद फिर आपको जो तेल पसंद हो, जो घी पसंद हो आप उससे बना लें। ये देखिए बढ़िया से इसमें चिट्टियाँ पड़ने लगी हैं और इस तरह से हमको दबा दबा कर इस पराठे को सेकना है जिससे कि कहीं से भी कच्चा ना रह जाए। और ये देखिए बहुत ही शानदार हमारा आलू का कम मेहनत में बनने वाला पराठा तैयार हो गया है। तो बच्चों को अगर आप इस तरह की रेसिपीज़ देंगे ना, क्योंकि उनको ये सारी चीज़ें ही पसंद आती हैं, तो मार्केट का नाश्ता देने से अच्छा है कि हम घर पर ही बनाएं। तो मैं इन्हें आज इस तरह से ट्रायंगल शेप में रख रही हूँ, आप अपने हिसाब से कट करके स्लाइस करके भी रख सकते हैं। साथ में रख दिया मैंने टोमेटो सॉस, आप इसकी जगह पर मेयोनीज, अचार या जो आपके बच्चों को पसंद हो या फिर फ्रूट्स भी दे सकते हैं। तो ये देखिए आज का लंच बॉक्स बच्चों का स्पेशल बनकर तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरह से बनाकर रखिए बच्चों के लंच बॉक्स में। और अगर आपको लंच बॉक्स की और भी रेसिपीज़ देखनी है ना, तो चैनल पर विजिट करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें। कमेंट करके बताया करिए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं और नेक्स्ट मैं आपके लिए किस तरह की रेसिपी लेकर आऊँ। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.